आप अपने बच्चों को जितना तपाओगे, जितनी मेहनत कराओगे, जितना उन्हें स्ट्रगल करने दोगे अपने आपको जितना संसार देखेंगे, जितना उतार चड़ाओ देखेंगे, उतनी समस्दारी आएगे तो समस्दारी समय के साथ आती है, आप कितने लोग सहमत इस बात से, कि समस्दारी समय के साथ आती है, समय के पहले यदि हाँ, समय के पहले समस्दारी आज आएगी, यदि आपने बच्पन से श्ट्रगल किया है तो यदि बचपन से आपने वो समय देखा है तो आप औरों की अपेच्छा समय के पहले मैच्चोर हो जाएंगे आज लड़के 25-30 साल में जो मैच्चोर होते हैं आप 18 साल में मैच्चोर हो सकते हैं लेकर 18 साल के पहले 15 साल से आपके जीवन में जब भरपूर स्ट्रगल हो तब इसलिए जीवन में स्ट्रगल होना चाहिए जीवन में कश्ट होना चाहिए क्योंकि आपको यूनिवर्सिटियां बड़ा न बनाएंगी आपके जीवन का संगहर्स आपको बड़ा बनाता है इसलिए चुनोतियों से हार ना नहीं भागना नहीं आत्म हत्या कर लेना किसी समस्या का समाधान नहीं है कुछ लोग कहते हैं बड़े तंग आ गए जीवन से मर जाते तो मर जाओ क्या फाइदा होगा तुमारा फाइदा बताओ मुझे क्या लाव है तुमारा आत्मात्या कर लेना अरे चुनोतियां से डर के भागते क्यों हो डटो सामना करो आत्म हत्या करना पराद डटो जी छाती फुला के खड़े रहो कष्ट आएगा किसे कष्ट नहीं आता भगवार राम को चवदा वर्स में कौन सा सुख मिला कितना कष्ट उठाया भगवार ने केवल इसलिए ताकि दुनिया को ये मैसेज दे सकें कि तुमारे जीवन में संकट आएं तुम आत्म हत्या ना कर लेना हमारी तरह जंगल में भी नंगे पाउं चल कर हमने देखो कैसे जीवन जिया तुमारे जीवन में भी साल दो साल का संकट आए तो घवराना मत मेरी तरह डट के खड़े रहना राम की सिक्षा हमारे लिए है तुम जरा जरा सा संकट आए तुम आत्मात्या करने की सोचते हो मरने की सोचते हो रौने लग जाते हो मारा जी हम बड़े दुखी है बड़े परिसान बताओ क्या सुदामा से ज़्यादा दुखी आप मैंसे कोई है नहीं सुदामा तो कभी ना रोई भगवान में बड़ा दुखी हो नहीं दुख सुख तो है कहा जाएगा दुख सुख जैसे रात आएगी दिन आएगा कोई माई का लाल रात दिन को रोक नहीं सकता उसी तरह तुमारे जीवन से कोई माई का लाल सुख और दुख को रोक नहीं सकता आएगा हाँ मजबूत बनाव अपने आपको हर स्थिती से गुजरने के रेडी रखो, तैयारियां रखो, तुम तैयारियां नहीं करते इसलिए परेशान हो जाते हैं अपने बच्चों को ज्यादा जू-जू न बनाया करो, ज्यादा सुखी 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 नहीं, बच्चों के जीवन में जितना उन्हें कष्ट मिलेगा, सिंपल है, मेरी मा सौने को जितना तपाओगे उतना चमकेगा, सौने को जितना तपाओगे उतना चमकेगा, इसलिए आप अपने बच्चों को जितना तपाओगे, जितनी मेहनत कराओगे, जितना उन्हें स्ट्रगल करने दोगे, देखते रहो बच्चों के स्ट्रगल को, तुमारे पास करोणों की संपधा है, फिर भी ना, उन्हें कमाने दो-10 रुपए, जाओ बाजारम भेजो जा, 100 रुपए कमाके ला, बता चलेगा के 100 रुपए की कीमत क्या है, जब वो पसीना गिराके कमाएगा, ऐसे तो बाप करोणों रुपए दे सकता है, लेकर उस करो मुझे पता है कि एक मुठी आटे की कीमत क्या होती है इसलिए मैं अन्य कभी विगाडता नहीं हूँ मुझे पता है मैंने अपने जीवन में सबसे पहले पहली कमाई मैंने जब की तो मेरा अंग अंग दुखने लगा इतनी मेहनत की मैंने और मैंनज करने के वाद मुझे तीन हजार रुपए मिलेधे सबसे पहले मुझे पता है कि हजार रुपए की कीमत क्या है 100 रुपए की मत क्या है मैं आफशा करता हूँ कि आप लोग कथा बहुत ही अच्छे सुने हों तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए जाहिए जाहिए